Hello family, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जो है आपका यूरिन का कलर आपको बताता है कि आपकी प्रेगनेंसी अच्छी है या नहीं, आपके प्रेगनेंसी में कोई खतरा तो नहीं है। देखिए, अमूमन जो यूरिन का कलर होता है वो लाइट ब्राउन या फिर मतलब हल्का ब्राउन कह लीजिए या फिर ब्राउनिश, ये नॉर्मल माना जाता है, क्योंकि ये हमारी बॉडी से जो पिगमेंटेड होते हैं उससे निकाले जाने वाला कलर होता है। लेकिन यहीं पे अगर हमारे यूरिन का कलर गाढ़ा पीला आ रहा है और मतलब गाढ़ा पीला बहुत ज़्यादा डार्क आ रहा है और थोड़ा सा लाइट भी पीला आ रहा है, तो ये ये एक खतरे की घंटी होती है। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, जो एमनियोटिक फ्लूइड में हमारा बच्चा रहता है उसमें पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। जब उसमें पानी की कमी हो जाती है तो कभी-कभी प्री मैच्योर डिलीवरी भी करानी पड़ती है। तो इस बात को, इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। कभी-कभी क्या होता है कि जो दवाइयाँ डॉक्टर देते हैं, मैं जो आप सप्लीमेंट लेती हैं दवाओं की, उससे भी आपका यूरिन का कलर हल्का पीला हो जाता है। ये हल्का पीला ही रहेगा, ज़्यादा गाढ़ा पीला नहीं होगा। बट अगर यहीं पे अगर आपके यूरिन का कलर डार्क पीला और उसमें जैसे ब्लड जैसे आपको दिख रहा है, यानी डार्क बिल्कुल गाढ़ा ब्लड की तरफ यूरिन आ रहा है और डा-, डार्क पीला आ रहा है, तो ये खतरे की घंटी हो सकती है। ये चीज़ आपको ये दर्शाता है, ये समझाता है कि आपने अच्छे मात्रा में पानी बिल्कुल भी नहीं पी रही हैं, क्योंकि इस समय आपके बॉडी में मेटाबॉलिज्म ज़्यादा रहता है तो पानी की खपत भी ज़्यादा मात्रा में होती है। तो आप पानी पर्याप्त मात्रा में पिया करिए, जिससे कि आपके अंदर पानी की कमी कभी भी ना हो पाए। इसके लिए आप जूस, छाछ, नारियल पानी, इन सारे चीज़ों को आप अपने जो है डाइट में शामिल करें, जिससे कि नींबू पानी हो गया, सारे चीज़ों को आप शामिल करेंगी तो आपके अंदर पानी की कमी नहीं होगी। इसके अलावा अगर आपके यूरिन में ब्राउनिश यानी पीलापन गाढ़ा और ब्लीडिंग के जैसा यूरिन आ रहा है तो ये आपके ब्लेंडर में जो है इन्फेक्शन का खतरा होता हो सकता है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि प्रेगनेंसी में इन्फेक्शन बहुत जल्दी आपको लगने का चांस रहता है, तो आप हाइजीन का ख्याल नहीं कर पाती हैं और आपको जो है urine infection हो जाता है। तो इस समय आपको इधर-उधर जाने की ज़रूरत नहीं है, इस समय आपको डॉक्टरी परामर्श की ज़रूरत है। मैं आपको एक होम रेमेडी भी बता रही हूँ कि अगर आपको ऐसा सिचुएशन है, आपको इन्फे-, इन्फेक्शन हो गया है, तो आप इसको करके अपना इन्फेक्शन ठीक भी कर सकती हैं। देखिए, जब आपके यूरिन में ब्लड आ रहा है या फिर आपको इन्फेक्शन हो गया है तो आप एक चम्मच जो अजवाइन आता है ना, उसको रात में एक गिलास पानी में भिगो लीजिए और सुबह उसको छान के आप पी लीजिए। ये रामबाण इलाज होता है इन्फेक्शन का। अगर इस, इस पानी को आप जो है अजवाइन को उबाल के और छान के और इस पानी को अपने जो है प्राइवेट पार्ट को धुलती हैं, इससे भी इन्फेक्शन, दोनों चीज़ करिए, इससे इन्फेक्शन 100% गारंटी के साथ अच्छी हो जाती है।
इसके बाद अगर आपको इन्फेक्शन हो गया है तो नीम के पत्ती को को भी उबाल के और इसे अपने प्राइवेट पार्ट को ज़रूर से ज़रूर धुलिए, इससे भी इन्फेक्शन जल्दी से ठीक हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप जो है प्रेगनेंसी कंसीव की हैं तो आप कुछ अपने ऊपर भी ख्याल कीजिए और अपने हाइजीन को मेंटेन रखिए, जिससे कि आपको इन्फेक्शन का खतरा ना हो हो पाए। और यूरिन एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारे बॉडी को इंडिकेट करती है कि कब हमारे बॉडी में क्या-क्या हो रहा है। तो इस चीज़ को भी आप अच्छे से ख्याल करिए और अपने बॉडी को डिहाइड्रेट ना होने दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care.